नमस्कार किसान भाईयों किसान साथियों फरवरी का समय चला हुआ है और दिन का टेंपरेचर लगबग 27-28 और रात का टेंपरेचर 12-13 डिग्री है यह बिल्कुल उप्युक्त समय है गन्ना भुवाई के लिए भी और इस समय जो हमारा गन्ना पोदा है बोड है वो कटने लग रहे हैं तो किसी किसान का तो पोदा कट चुका है सारा और कुछ किसानों का कटना बाकी भी है तो किसान भाईयों कौन से ऐसे खाद और कौन से ऐसी दवाई है जो हमें बोर कटने के बाद, अपना गन्ना पोदा कटने के बाद, अपनी मुड़ी जो पेड़ी है, उसमें पहले पानी के साथ लगानी चाहिए, जिससे हमारा जो पेड़ी है, उसमें बहुत चबरदस्त कल ले निकले, बहुत अच्छी ग्रोथ पे हमारी पेड़ी आ जाए क्योंकि किसान साथियो जो खेत स्टार्टिंग में बहुत अच्छी प्रोग्रेस पे आ जाता है बहुत अच्छे उठान पे आ जाता है वो लाश्ट तक नहीं दवता और किसान भाईयो पहले ही पानी पे उसमें कोई ऐसी दवाई भी डाली जाए ताकि उसमें जो कनस्वा है क्योंकि अब टेंपरेचर बढ़ता जाएगा और उसमें जो रोग है इस समय सबसे ज़्यादा कनस्वा हमारे एक शेतर में बोलना जाता है वो रोग लगगा किसान साथियो दूसरी बात मैं करूँ फंगस इस समय फंगस का खत्रा बहुत कम है लेकिन एक फंगस की दवाई और एक इंसेक्टि सैड यानि कीट ना सकका हमें प्रयोग करना घाद के साथ तो ये जो कंबिनेशन मैं आज आपको बताऊँगा इसमें हमारे जो गन्ने की खुराक है वो तो पूर्ती होई जाएगी इसके साथ-साथ फुटाव की एक दवाई बहुत अच्छी इसमें हम डालेंगे जिससे हमारा जो गन्ना है उसमें जबरदस्त कलने निकले किसान भाईयो अगर आप इन सारे खादों का जो मैं खाद बताऊँगा दो-तीन खाद है और इस दवाई का परियोग कर लेंगे तो उसमें कोई भी कीट नहीं लगेगा और आपकी जो गन्ना पेड़ी है वो जबरदस्त तरीके से फुटाव पे आई किसान भाईयो किसान भाईयो बहुत अच्छी अच्छी दवाई है जो सस्ती-सस्ती दवाई है जो फंजी साइड भी है और कीट ना सक भी है लेकिन इस समय जब हम अपने खेत को काट लेते है तो हमारी जो मुड़ी है जो हमारा पेड़ी का फुटाव होना है वो अभी नहीं हुआ होता तो हमें कोई ऐसी दवाई डालनी है अभी स्टाटिंग में जो हम जमीन के माध्यम से दे सकें जब हमारी पेड़ी एक महीने की हो जाएगी और एक महीने बाद उसमें एक फुट के हमारे पोध्धे हो जाएगे पेड़ी के, तब हम उस पे इस्प्रे लगा सकते हैं, इस्प्रे के माध्यम से दवाई ज्यादा अच्छा काम करती है, कम खर्चे में ही किसान का काम हो जाता है, लेकिन स्टार्टिंग में हमें कोई न कोई कीट ना सक ऐसा डालना है, जो जमीन से अच्छा काम करें, और सस्त जब नर्मात्ता आये गन्ना, तो एक दम से उसमें कीडे आने का खतरा रहता है, इसलिए हमें कीट ना सक जरूर लगाना पड़ेगा, ऐसा कीट ना सक जो हमारा 25-30 दिन की रोक थाम कर दे किसान भाईयो, उसके बाद हम इस्प्रे के माध्यम से कोई भी दवाई अच्छी दे सकते हैं, किसान भाईयो ये जो मैं आपको कंबिनेशन बताऊंगा, इससे आपका गन्ना एक दम से नर्मा होगा, बहुत अच्छे ग्रोथ पर आऊगा, कलर बहुत जबरदस्त हो जाएगा, अगर आपने पोगे छोड़ रखे होंगे, और अगर आपने पोगे नहीं छ चल रही है, और बोड कटने लगरे, कुछ किसानों के कट गए, कुछ के रहरे, इदर बुग्गी भरी जारी, तो किसान भाईयो, अगर आपने अपना बोड कट वाले है, और आपके बोड में बहुत ज़्यादा खर्पतवार है, तो सबसे पहला काम तो यही है, अच्छे अच्छी ग्रोथ के लिए, कि आप में उसमें 240 एट्रजिन, यह दो कंबिनेशन है, यह मिला के स्पेरे करवाईए, आपका घास जो है, खतम हो जाएगा, यह दो दवाईया है, इनका स्पेरे करवा दीजिए, गन्ने पेस पर कोई भी दुस्परबाव नहीं पड़ेगा, और आपका जो सारा घास है, वो खतम हो जाएगा, किसान सातियो, अब हम आते हैं, आज के टोपिक पे, किसान सातियो, यह जो मैं आपको खाद बता रहा हूँगी, सारे के सारे बहुत ज़्यादा महंगे नहीं है, और संपूर्ण कंबिनेशन है, गन्ना फुटाव के लिए किसान सातियों, यह जो मैं कंबिनेशन आपको बता रहा है, यह एक एकर खेत के लिए है, एक एकर में आपको यह डालना मिलाके, सारे का सारे एक सार। किसान बाईयों एक गलती किसान साती ये करते हैं कि देखो जैसे ही पेड़ी चुटी हुई है अभी क्या समझेंगे कि अभी तो मेरे खेत में कोई कीडा नजर आनी रहा तो मैं दवाई क्यों डाल लूँ ये गलती पिछली साल करी किसान साती ये किसानों ने इस बार नहीं करनी आपको दवाई जरू डालनी है अगर आप यूरिया का प्रयोग करें या खाद का प्रयोग करें तो खाद के समय दवाई जरू डालनी है आपको तो किसान भाईयों, हमारा सबसे पहला जो खाद है, वो है NPK 12-32-62 का एक बैग यह जो मैं दवाई का कंबिनेशन बता रहा, यह एक एकड़ खेत के लिए है किसान भाईयों 12-32-62 NPK का एक बैग 25 किलो यूरिया, दो खादोगे तीसरा हमारा है हुमिक एसिड पांच किलो एक एकड के लिए चोता है मेरा सागरी का दस किलो दानेदार किसान सातियों ये चार खाद हैं आपको चार रो एक जगा मिलाने हैं उसके साथ आपको दवाई का प्रियोग करना सबसे पहले बार में फिपरो निल रिजेंट के नाम से भी आती है अन्य भी कई दवाईयों में इसका ये साल्ट आता है आप रिजेंट मांगेंगे बायर कमपनी का लिजे किसान सातियों अच्छी कमपनी का रिजेंट इस्तेमाल करना आप केवल ये एक ही दवाई का प्रियोग कर लो और अगर आप इसके साथ फंजी साइड भी मिला ले तो और अच्छा रहेगा किसान भाईयों कार बंड़ा जिम प्लस मैं को जैब सस्ती दवाईये ये भी आप इसके अंदर मिला लीजे आपके गंडे में कोई भी कीडा नहीं लगेगा अच्छा है आप कैसा भी नरम खाद डालो अब यह जो मैंने आपको कंबिनेशन बताया यह क्या काम करेगा थोड़ा सा इस पर भी मैं बता देता हूं क्यों इतना अच्छा फुटाव इसके बाद आएगा NPK का मतलब है जो हमारे पुटाव की नीड है सबसे ज़्यादा खाद की वो सारे के सारे NPK 12, 32, 16 से उसको मिल जाएंगे यूरिया हम एक्स्ट्रा 25 किलो इसलिए डाल रहे है किसान सात्यों क्योंकि नरमा के ही फुटाव बहुत अच्छे तरीके से होता है और यूरिया की ज़रत बोधे गन्ने से भी ज़ादा पेड़ी गन्ने को होती है किसान सात्यों और जब फुटाव चलता है उसको उस वक्त बहुत ज़्यादा खाद किया वसकता पड़ती है तो आप इस वक्त यूरिया का प्रियोग जरूर करें किसान भाईयो आगला जो मैंने बताया आपको हुमिक एसिड हुमिक एसिड जड़ों का विस्तार करेगा जड़ जड़ जादा फेलेगी तो फुटाव जादा होगा किसान भाईयो और ग्रीन रिपे गन्ना आएगा बहुत जादा कलर हरा हो जाएगा बिल्कुल कचया जाएगा आपकी करते हैं किसान भाईयो और दो दवाईयां होगी तो यह जो कंबिनेशन है यह परफेक्ट कंबिनेशन है हमारी जो पेड़ी उसके फुटाव के लिए आप इसको एक साथ मिलाएगे और पांच भी यानि एक एकड़ खेत में डाली आपको बहुत जबर्दस सुन्दर रिज किसान भाईयो जबर्दस आफ की पेड़ी उठान पे आ जाएगी बहुत जबर्दस ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी किसान साथियो उसके बाद हम इस्परे भी लगा पाएंगे इसमें और आगे भी मैं वीडियो बनाता रहूंगा इस्परे के माध्यम से क्या देना और जनात भी स्टार्टिंग में हमारा शुरू हो जाए उस पे एक विश्तरत वीडियो अगली में बनाऊंगा और बहुत अच्छे अच्छे किसानों से भी इस बार आपको मैं मिलाऊंगा जो उन्नत किसान है जागरुक किसान है जो बहुत अच्छी ट्रंच की रिंग-पिट चुका होता हूँ तो सारी वीडियो आपको मिलती रहेगी लेकिन उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करो और बहुत अच्छे अच्छी जानकारी दवाईयों की खादगी और अच्छे अच्छे किसानों की आपको मैं निरंतर समय समय पर देता रहूंगा धन्यवाद झाल